हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं सी यू एट के एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं, किस तरीके से एडमिशन होने वाले हैं यूनिवर्सिटीज़ में सी यू एट के थ्रू, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो कई बच्चों का डाउट था कि फॉर्म्स कैसे कैसे भरने होंगे सी यू एट का या फिर यूनिवर्सिटीज़ का या फिर कॉलेजेस का, सबका सेपरेट फॉर्म फिल करना पड़ेगा, किस तरीके से आपका प्रोसेस रहेगा, ये हम इस वीडियो में एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। एडमिशन प्रोसेस जो है आपका वो तीन स्टेजेस में चलने वाला है। कितने स्टेज में चलने वाला है? तीन स्टेज में आपका एडमिशन प्रोसेस जो है चलने वाला है। अगर आप एक भी स्टेज फिल फिल नहीं करेंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, आपका एडमिशन नहीं होगा। अब चलिए पहली स्टेज क्या है। सबसे पहले आपको भरना है सी यू एट का फॉर्म। सबसे पहले आपको क्या करना है, सी यू एट का फॉर्म फिल करना है, जो कि बस कभी भी अब रिलीज़ हो सकता है। पहला काम आपको ये है। और सी यू एट के फॉर्म में आपको क्या करना है, जिस कोर्स में एडमिशन लेना है और जिस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है। मैंने क्या कहा, जिस कोर्स में एडमिशन लेना है, जिस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है, उसको आपको सी यू एट के फॉर्म में सेलेक्ट करना है। मैं आपको बताऊंगा कैसे फॉर्म में सेलेक्ट करना है जैसे ही फॉर्म्स रिलीज होगा। पहली चीज़ तो ये ध्यान आती रखना है। अब दूसरी चीज़ डाउट आता है, क्या सी यू एट के फॉर्म में कॉलेजेस को भी सेलेक्ट करना है? देखिए यूनिवर्सिटीज़ है तो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कॉलेज आते हैं, तो यूनिफॉर्म में तो आपको कुछ भी नहीं करना है। सी यू एट के फॉर्म में सिर्फ आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर देनी है। अगर कॉलेज है तो वो कॉलेज सेलेक्ट कर देना है सी यू एट के फॉर्म में। ये आपको ध्यान रखना है। तो पहला सी यू एट के फॉर्म में आपको क्लियर हो गया करना क्या है। सी यू एट के फॉर्म में जिस जिस कोर्स को आप करना चाहते हैं, जिस जिस कोर्स में आप इंटरेस्टेड है, कोर्स सेलेक्ट कीजिए और यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कीजिए। वो किस यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कौन कौन से कोर्सेज हैं वो आप देख के सेलेक्ट कर लेंगे, जिसमें भी आपको एडमिशन लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ सी यू एट के फॉर्म में तो सेलेक्ट कर लेना जितना ज़्यादा हो सके, जहाँ भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि मान लीजिए आपको दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है। अब दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में तो कई सारे कॉलेजेस हैं, तो क्या सी यू एट के फॉर्म में कॉलेजेस सेलेक्ट होंगे? नहीं, सी यू एट के फॉर्म में सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ आपको सेलेक्ट करना है। इतना काम आपको करना है। ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया होगा, पहला सी यू एट का फॉर्म। दूसरा बात आती है, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, फिर उसके बाद सी यू एट का एंट्रेंस होगा और रिजल्ट आएगा। उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ अपना फॉर्म रिलीज़ करना शुरू होंगी, लेकिन इस ईयर चांसेस है कि फॉर्म्स पहले ही आ जाएं। क्यों पहले आ जाएं? ताकि एडमिशन सेशन जो डिले है वो ना हो, क्योंकि पिछली बार बहुत देर से एडमिशन हुए हैं, सी यू एट भी फर्स्ट टाइम था, तो काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी, तो उस उतनी देर ना हो उसके लिए हो सकता है यूनिवर्सिटीज़ इस बार पहले फॉर्म रिलीज़ कर दें। ये तो आपको ध्यान। अब बात आती है जब यूनिवर्सिटीज़ फॉर्म रिलीज़ करेगी तब आपको क्या करना है। जैसे मान लीजिए मैं एग्जांपल लेता हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के।
या फिर जामिया मिलिया इस्लामी या फिर जे अब जैसे ही दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ फॉर्म रिलीज़ करेगी तो आपको दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म भी फिल करना है और दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में आपको कॉलेजेस सेलेक्ट करने हैं, उसमें आपको प्रेफरेंस देनी पड़ेगी। प्रेफरेंस के हिसाब से जो आप 2022 की वीडियोस देख सकते हैं, उसमें आपका डाउट्स और क्लियर हो जाएगा। यानी किस कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसको प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। अब ये कैसे कर सकते हैं, ये जब फॉर्म्स ओपन होगा मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको अपनी प्रेफरेंस सेलेक्ट करनी है। फर्स्ट प्रेफरेंस जब आपको मिल जाएगी तो आपका अपग्रेड नहीं होगा, लेकिन अगर आपको मान लीजिए आपने टेन प्रेफरेंस टोटल सेलेक्ट करी है तो फर्स्ट लिस्ट में आपका टेन प्रेफरेंस में आया है, तो नेक्स्ट लिस्ट में आपका अपग्रेड होकर नाइन एट ऐसे जाएगा जब तक कि आप सीट को फ्रीज नहीं करते। अगर आप सीट को रोक देंगे, अब आपको अपग्रेड नहीं कराना तो आपका एडमिशन वहीं कंफर्म हो जाएगा, अब आगे आपको एडमिशन अपग्रेड नहीं होगा। तो डीयू का फॉर्म जो आप फिल करेंगे उसमें सिर्फ आपको कॉलेजेस सेलेक्ट करने हैं, वो भी कोर्स के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको, तो यानी आपको कॉलेज का सेपरेट फॉर्म नहीं फिल करना पड़ा, सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ का आपको फॉर्म फिल करना है, उसी में आपको कॉलेज सेलेक्ट करने हैं, सेपरेट कॉलेज का नहीं भरना है, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के अंडर कॉलेज आते हैं। तो यूनिवर्सिटीज़ का जब आप भरेंगे तो कॉलेज उसमें लिस्ट में होगा, तो वो ऑलरेडी आपको सेलेक्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। किस तरीके से करना होगा वो आपको अपडेट करें। अब थर्ड आता है, फिर उसके बाद आपका स्टार्ट होगा एडमिशन प्रोसेस। जब आप फॉर्म फिल कर देंगे उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ मेरिट लिस्ट निकालना शुरू करेगी। फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी, सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी, थर्ड आएगी, तीन चार मेरिट लिस्ट आने के बाद यूनिवर्सिटीज़ जो एडमिशन लेती है वो स्पॉट एडमिशन के थ्रू एडमिशन होता है, ताकि जो है अब जो बची खुची सीटें जल्द से जल्द फिल की जा सके। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नहीं हुआ, सेकंड लिस्ट में नहीं हुआ, तो आखिरी लिस्ट में भी नहीं हुआ, तो उसके बाद भी स्पॉट एडमिशन, स्पॉट रजिस्ट्रेशन होते हैं, चांसेस होते हैं एडमिशन्स होने के। तो इससे अच्छा है कि आप पहले से ही अच्छे से तैयारी करें कि फर्स्ट लिस्ट में ही आपका जो है नाम आ जाए, ठीक है। अब आपका एडमिशन प्रोसेस क्लियर हो गया होगा। और कोई डाउट होगा आपको, किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगी, कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे वीडियो बन जाएगी। Thank you.